हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके आगामी लगभग सभी भर्ती परीक्षाएं जिसमें हिंदी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन सारे एग्जाम्स के लिए सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। पहला क्वेश्चन इस वीडियो का, निम्नलिखित में से भौरा का तत्सम रूप है। ऑप्शन ए भ्रमर, ऑप्शन बी भ्रू, ऑप्शन सी अभ्यंतर या फिर ऑप्शन डी अपि। आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन ये, भौरा का तत्सम रूप भ्रमर होता है। आंसर ये राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मेह शब्द का तत्सम रूप है। ऑप्शन ए मेघ, ऑप्शन बी मात्र, ऑप्शन सी माघ या फिर ऑप्शन डी माह। मेह शब्द के तत्सम रूप की अगर बात करें तो आंसर ये राइट हो जाएगा, मेघ। मेह शब्द का तत्सम मेघ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवा बावनी के रचनाकार हैं। Option A Jagnik, option B Padmakar, option C Keshavdas या फिर ऑप्शन डी भूषण। शिवा बावनी ये रचना भूषण की है। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधोलिखित में से तद्भव शब्द है। ऑप्शन ए भ्रमर, ऑप्शन बी पिटक, ऑप्शन सी पिटारा या फिर ऑप्शन डी परिधान। आंसर राइट हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सी, ये तद्भव शब्द है पिटारा। आंसर सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, बुरे उद्देश्य से की गई गुप्त मंत्रणा के लिए एक शब्द है। ऑप्शन ए दुर्भियोजन, ऑप्शन बी दुर्तिक्रम, ऑप्शन सी दुर्धिगम या फिर ऑप्शन डी दुर्भिसंधि। बुरे उद्देश्य से की गई मंत्रणा के लिए अगर एक शब्द की बात करें तो इसका आंसर राइट हो जाएगा ऑप्शन डी दुरभिसंधि। दुरभिसंधि ये बुरे उद्देश्य से की गई मंत्रणा के लिए एक शब्द होता है। अगला क्वेश्चन, भूषण किस रस के कवि हैं? ऑप्शन ए करुण रस, ऑप्शन बी श्रृंगार रस, ऑप्शन सी रौद्र रस या फिर ऑप्शन डी वीर रस। भूषण किस रस के कवि हैं? यहाँ पर आंसर राइट होगा ऑप्शन डी वीर रस। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित विलोम युग्मों में एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है। ऑप्शन ए आयात निर्यात, ऑप्शन बी नूतन सनातन, ऑप्शन सी पाप पुण्य या फिर ऑप्शन डी बद्ध मुक्त। विलोम युग्मों में से एक शब्द युग्म शुद्ध नहीं है तो आंसर राइट हो जाएगा ऑप्शन बी नूतन सनातन। आंसर बी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए इंद्रजेव, ऑप्शन बी जितेंद्रिय, ऑप्शन सी इंदु या फिर ऑप्शन डी इंद्रजीत। जो इंद्र पर विजय प्राप्त कर चुका हो उसके लिए आंसर डी राइट हो जाएगा इंद्रजीत। अगला क्वेश्चन, गौरव का विलोम शब्द है? ऑप्शन ए रौरव, ऑप्शन बी अपमान, ऑप्शन सी लज्जा या फिर ऑप्शन डी लाघव। गौरव के विलोम शब्द की अगर बात करें तो गौरव का विलोम लाघव होता है, आंसर डी राइट हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।